BiharSharif में शुरू हुई हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही है। इसी बीच आपको बता दें कि BiharSharif से एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है। आपको बता दें कि BiharSharif में हुई हिंसा में एक शख्स की मौत हो गई है। दरअसल बीती शाम पहाड़पुर में हुई हिंसा के दौरान 12 राउंड गोलियां चलाई गई थी और उसी दौरान शख्स घायल हो गया था। पुलिस ने अब मुकेश कुमार नाम के शख्स के मौत की जानकारी दी है और पुष्टि भी की है। आपको बता दें कि BiharSharif में हुई सांप्रदायिक हिंसा में एक शख्स की मौत हो चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि फायरिंग हुआ था जिसमें कि कुछ लोग घायल हुए थे। वहीं जिस व्यक्ति की मौत हुई है उसका नाम मुकेश कुमार बताया जा रहा है। पुलिस ने मौत की पुष्टि भी कर दी है। शनिवार शाम को हिंसा के बाद यहां 12 राउंड तक गोलियां चली थी। बिहार हिंसा में अब तक कुल 106 लोगों को पुलिस की तरफ से गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसमें कि BiharSharif से 80 और sasaram से 26 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि sasaram और BiharSharif में फिर से भड़की हिंसा में 9 लोगों के घायल होने की भी खबर सामने आ रही है। नालंदा के जिला अधिकारी यानी कि डीएम शशांक कुमार ने बताया कि BiharSharif में रात से अब तक कुल 38 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। उन्होंने यह भी बताया है कि अब तक 80 से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया है और 9 अर्धसैनिक बलों की कंपनियां भी तैनात की गई है। वहीं 2 लोगों को गोली लगी है। डीएम के अनुसार एक घायल शख्स की स्थिति काफी चिंताजनक भी है। डीएम ने कहा कि अभी तक 80 से ज्यादा लोगों की गिरफ्तारियां की गई है। माहौल शांतिपूर्ण है, हम लोगों को फीडबैक भी मिल रहा है। आज शहर के सभी इक्यावन वार्ड के लोगों को हमने बुलाया है, हम भी उन्हें फीडबैक देंगे और वो लोग भी हमें बताएंगे कि शांति आगे कैसे कायम करेंगे। कर्फ्यू नहीं लगाया गया है, लेकिन 144 लगाया गया है, जिसमें 4 से ज़्यादा लोग एक साथ एक जगह पर एकत्र नहीं हो सकते। कोई बिना परमिशन के जुलूस नहीं निकाल सकता, कोई हथियार नहीं लहराएगा। इन सारी चीज़ों पर प्रशासन की तरफ से प्रतिबंध लगाए गए हैं। आपको बता दें कि शनिवार की देर शाम जिला मुख्यालय sasaram के नगर थाना क्षेत्र के शेरगंज मोहल्ले में बम ब्लास्ट की घटना में 6 लोगों के गंभीर रूप से घायल होने की सूचना मिली थी। घायलों को जल्दी जल्दी में sasaram के सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। स्थानीय इम्तियाज ने बताया कि घटना के बाद किसी तरह मोहल्ले के लोगों के द्वारा ही घायलों को सदर अस्पताल में लेकर जाया गया, लेकिन जिले के सबसे बड़े अस्पताल में इलाज की समुचित व्यवस्था नहीं की गई। स्थानीय लोगों ने बताया कि पुलिस प्रशासन का दावा था कि मोहल्ले में पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है, लेकिन अफसोस की बात तो यह है कि बम ब्लास्ट की घटना होने के बाद भी घायलों को कोई अस्पताल तक पहुंचाने वाला वहां पे मौजूद नहीं था। तो इस तरह से आपको बता दें कि जो BiharSharif मामले में शरीफ हिंसा को लेकर जो इस वक्त बड़ा अपडेट है वह यही है कि एक शख्स की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि वह फायरिंग के दौरान ही घायल हो गया था, जिसमें कि दो लोगों की स्थिति गंभीर बनी हुई थी। उसमें एक की मौत हो चुकी है और दूसरा अभी भी बेहद ही खराब स्थिति में है। तो, तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें The India Top.